नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UP NHM 2700 plus and 1400 plus post का रिजल्ट जारी करे विभाग, अभ्यर्थियों में रोष। चयनित होम्योपैथिक फार्मासिस्ट को जारी करे नियुक्ति पत्र। यूनानी फार्मासिस्ट की भर्ती मामले में अनुसूचित जाति आयोग हुआ सख्त। दोस्तों वन बाय वन सभी अपडेट मैं क्लियर कर रहा हूं, वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को स्किप ना करें दोस्तों। स्किप करेंगे तो आपको पूरा वीडियो देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो दोस्तों वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो भी भाई बहनें चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, जिससे यह न्यूज़ सभी भाई बहनों तक पहुँच जाए। सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को वीडियो में UP NHM 2700 प्लस और 1400 प्लस पोस्ट का जो रिजल्ट अभी तक होल्ड करके रखा गया है उसके बारे में बता रहा हूँ। वीडियो को शुरू करता हूं दोस्तों। UP NHM 2700 plus and 1400 plus post, total post आपके 4100 पोस्ट होल्ड करके रखे गए हैं। विभाग की तरफ से रिजल्ट बनकर एकदम तैयार हो गया है, बस अप्रूवल ना मिलने के कारण रिजल्ट में देरी हो रही है और यह सब देखते हुए सभी अभ्यर्थियों में रोष है। सभी अभ्यर्थी गुस्से में हैं और वह लोग जो है प्लानिंग बना रहे हैं कि विभाग में चलकर वहाँ पर हम लोग धरना देंगे, सभी लोग एकजुट हों, एक दिन रखा जाए, वहाँ पर सभी लोग एकजुट हों। अब जो है कोरोना का प्रकोप बहुत कम हो गया है, ना के बराबर है। तो वह धरना देने की बात जो हो रही है वह दोस्तों सभी अभ्यर्थियों का यही मत है कि जब तक धरना नहीं दिया जाएगा तब तक कुछ होने वाला नहीं है। यही जो बता रहा हूं मैं आप लोग को, यह रियल है दोस्तों। और अभ्यर्थी जिस दिन भी चाहेंगे उस दिन विभाग जो है, आयोग जहां पे है, यूपी एनएचएम की हेड ऑफिस है, वहां पर एकत्रित होकर वह अपनी मांग पूरा करने के लिए यह कदम उठाने जा रहे हैं। तो दोस्तों यह बहुत बड़ी अपडेट है UP NHM 2700 प्लस और 1400 प्लस पोस्ट के लिए। दोस्तों मैं दूसरी अपडेट आप लोग को बता रहा हूं, चयनित होम्योपैथी फार्मासिस्टों को नियुक्ति पत्र जारी करें। उत्तर प्रदेश फार्मासिस्ट फेडरेशन का कहना है कि होम्योपैथिक डिस्पें डिस्पेंसरियों, चिकित्सालयों और मेडिकल कॉलेजों में फार्मासिस्ट के इस समय 500 से अधिक पद खाली हैं, लेकिन 420 पदों पर अधीनस्थ सेवा चयन आयोग बोर्ड की तरफ से चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी नहीं किया जा रहा है। फेडरेशन ने चयनित अभ्यर्थियों को जल्द नियुक्ति पत्र जारी न होने पर आंदोलन को चेतावनी दी है। फेडरेशन के अध्यक्ष सुनील यादव ने बताया कि इस संबंध में आयोग के सचिव और आयुष सचिव को पत्र लिखा गया है। उन्होंने बताया कि होम्योपैथिक फार्मासिस्ट के 420 पदों पर भर्ती के लिए फरवरी 2019 में विज्ञापन निकला था। 24 अक्टूबर 2019 को परीक्षा हुई थी। वर्ष एक वर्ष से अधिक समय बीतने के बाद 17 दिसंबर 2020 को इसका परिणाम आया। इसमें पास अभ्यर्थियों के सभी शैक्षणिक प्रपत्रों का परीक्षण भी किया गया, आयोग ने कर लिया है। इसके बाद भी चयन सूची नहीं जारी कर दी जा रही है। दोस्तों, यह बहुत बड़ी लापरवाही यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के माध्यम से है। परीक्षा हो गए हैं, रिजल्ट जारी भी कर दिए हैं, चयन सूची नहीं जारी कर रहे हैं कि कितने लोगों का चयन हुआ है और शैक्षणिक प्रमाण पत्र भी जारी कर दिए, मतलब सब कुछ जांच हो गया है। तो अभी तक रिजल्ट नहीं जारी किए हैं। अगर रिजल्ट नहीं जारी होता तो ये लोग आंदोलन करेंगे। दोस्तों, तीसरी अपडेट में बता रहा हूँ, यूनानी फार्मासिस्टों की भर्ती मामले में अनुसूचित जाति आयोग हुआ सख्त। यूनानी फार्मासिस्ट के पदों पर एससी की भर्ती न किए जाने के मामले में अनुसूचित जात आयोग ने कड़ा रुख अपनाया है। यूनानी निदेशालय ने खाली पदों पर एससी एसटी अभ्यर्थियों की भर्ती गड़बड़ियां की है। लग, अभ्यर्थी लगातार इससे यही पत्राचार कर रहे हैं, लेकिन सुनवाई नहीं हो रही। दोस्तों, एससी एसटी का जो पद है वह यूनानी फार्मासिस्टों के लिए नहीं भरा जा रहा है और ना ही पद निकाला जाए, केवल जनरल और ओबीसी का यह निकाले हैं। दोस्तों, मैं आज आप लोगों को अपने वीडियो के माध्यम से UP NHM 2700 plus and 1400 plus post का जो रिजल्ट जारी नहीं हो रहा है उसके लिए अभ्यर्थी अब आंदोलन पर आ गए हैं। अभ्यर्थी जिस दिन चाहेंगे वह आयोग पर इकट्ठा होकर यूपी एनएचएम पर इकट्ठा होकर जो है वहाँ पर अपना वो हक मांगने के लिए वहाँ आंदोलन करेंगे, धरना देंगे। तो दोस्तों, यह बहुत बड़ी अपडेट है। जो भी भाई बहनें जिस दिन आंदोलन के लिए सभी अभ्यर्थीगण तैयार होते हैं वह लोग इकट्ठा हों, तभी कुछ मामला हल होगा, तभी कोई ना कोई विकल्प निकलेगा, नहीं तो यह रिजल्ट ऐसे ही अटका पड़ा रहेगा। विभाग अपना आंख बंद करके रखे रहेगा, बस उसके पास एक यही बहाना रहेगा कि मुझे एनएचएम की तरफ से अप्रूवल नहीं मिल रहा है। जब तक एनएचएम की तरफ से अप्रूवल नहीं मिलेगा तब तक मैं रिजल्ट नहीं जारी करूंगा। तो दोस्तों, रिजल्ट जारी करवाने के लिए, अप्रूवल दिलवाने के लिए अभ्यर्थियों का, सभी अभ्यर्थियों का यही मत हो गया है कि अब आंदोलन किया जाए और चढ़ बढ़कर लखनऊ चलें, लखनऊ चलें, एनएचएम की हेड ऑफिस जहां पर है वहां पर हम धरना दें। धरना देंगे तभी हमारी कुछ बातें होंगी। और सही बात है दोस्तों, आज तक कोई भी भर्ती बिना धरना के नहीं क्लियर हुई है। चाहे आप उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती ले लीजिए, चाहे पुलिस की भर्ती ले लीजिए, चाहे लेखपाल की भर्ती ले लीजिए, कोई भी भर्ती हो, जो भी भर्ती है, बिना धरना, बिना अपनी हक की लड़ाई लड़ने लड़ने के लिए जो है, जो भी अभ्यर्थी लड़े हैं उन्हीं को सफलता मिली है। कोई भी भर्ती आप देख लीजिए दोस्तों। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। जैसे ही कोई भी अगली अपडेट निकल कर आती है मैं अपने वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा। और जितने भी अभ्यर्थीगण हैं यूपी एनएचएम के, सभी लोग अगर धरने के लिए तैयार हैं, आंदोलन करने के लिए तैयार हैं तो ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन उसके लिए एक दिन तय करें, जिस दिन जिससे अगर संख्या ज़्यादा रहेगी तभी आप लोगों का बात सुना जाएगा, तभी कोई ना कोई विकल्प निकलेगा। एक दो दस अभ्यर्थियों के जाने से कुछ होने वाला नहीं है। तो आप लोग जो है घबराइए मत, आप लोग एकजुटता रखिए, अगर एकजुटता है संघ में तो ज़रूर सफलता मिलेगी। और आप लोगों का साथ जो है अखिल भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन भी बहुत अच्छे से दे रहा है। तो दोस्तों आप लोग घबराइए मत, जो भी होगा वो आप लोग के सामने होगा। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही अगले अपडेट कोई निकल कर आती है मैं अपने वीडियो के माध्यम से जरूर दूंगा। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे यह न्यूज़ सभी भाई बहनों को मिल जाए। धन्यवाद।